मनोहरलाजी की जना अशिरवाद यात्रा आज भले ही रहतक में समाप्त हो रही है लेकिन इससे साफ हो गया है कि आने वाले समय में भी हर्याना का अशिरवाद किसके साथ रहेगा और मनोहर जी पांच साल पहले जब दाईस्तों समाला सब भाती भाती की बाते 2001 में जब मैं पहली बार मुख्यमंत्री बना और जैसा मेरे लिए मैं भाती भाती की बाते सुझता था मनोहर लालती के लिए भी लेकिन पांच साल के एक निश्ट अठक पुर्शार्थ का परणाम है कि आज हर परिवार मनोहर बन गया है अब हरियाना के लोगों को कठिनाई हो रही है कि सही नाम क्या है कोई नमोहर बोलता है कोई मनोहर बोलता है तो एक में ही दोनों समाईद है नमोहर भी है मनोहर भी है लोग मुझे नमो नमो करते से लेकिन जब मुझे लोगोंने नमोहर कहा मुझे भी ज़रास्तरिय हुआ बहाईवार भी है विकास के रास्ते पर चलते हुए गरीब, पीडीद, शोशीद, बंचीद की सेवा करते हुए जन विश्वास मिलता है आज की सभा उस जन विश्वास को एक और महर लगा रही है बीते पांच वर्ष में हर्याना को भारतिये जनता पार्टी की केंद्र और राज्य सरकार के डबल इंजन का पूरा लाब मिला है अभी हर्याना में केंद्र सरकार की मदद से लगभग 35,000 करोड रुपिये के बड़े प्रोजेक्ट पर काम चल रहा है विकास के इसी सिल्षले को जारी रखते हुए थोड़ी देर पहले लगभग 2,000 करोड रुपिये की परियोजनाओं का सिलान्यास और उद्धाटन किया गया है इसमें बेटियों की उच्च सिछा के लिए स्विर्षा, पलवल, हिसार और नू में डिगरी कॉलेज भी शामिल है मुझे खुछ ही है कि बेटी बचाओ, बेटी पढ़ाओ, अभियान को सबल बनाने के साथ ही यहां की बीजेपी सरकार बेटियों की शिक्षा पर व्यापक बल दे रही है मैं मनोर जी उनकी टीम को बढ़ाई देता हूँ यहां आज़ पास के जीलों में बेटियों के अनुपात में जिस तरह व्रुद्धी हुई है इसकी चर्चा पुरा देश कर रहा है साथ क्यों, कॉलेज के साथ साथ पानी की परियोजना सोलर स्ट्रीट नाइट का काम स्वास्त से जुड़ी सुविधाएं स्मार्ट ववसाओं से जुड़े प्रोजेक्स का सुवारम भी आज यहां हुआ है किसके अलावा यही रोतक में करीब 600 गरीब परिवारों को घर भी दिये गए हैं और एक मेगा फुड़ पार का सिलान्याद भी किया गया है